ये भारतीय जनता पार्टी को डरना क्या है? हम सब जब मिलकर सरकार बनाए हैं तो फिर डरना क्या है? जो उनका एक स्वभाव स्वभाव रहा है अतिक्रम करने का। 2005 के बाद बिहार को हम सबों ने एनडीए सरकार के नेतृत्व में बदलने का काम किया है और स्वाभाविक है कि राष्ट्रीय जनता दल की निगाहें होगी वो सरकार से।
बिहार विधानसभा में 12 जो 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होना है, लेकिन इस फ्लोर टेस्ट से पहले तमाम दल के तरफ से जो है अपने अपने बातों को लेकर के जो है बयानबाजी हो रही है। अगर विशेष करके बात करें तो आरजेडी की तरफ से ये कहा जा रहा है, तेजस्वी यादव सहित और कई ऐसे नेता हैं जो वो कह रहे हैं 12 तारीख का इंतजार कीजिए, 12 तारीख कुछ बड़ा होने वाला है। कई सारे सोशल मीडिया पर पोस्ट भी जो है वो भी देखने को मिला। हमारे साथ बातचीत करने के लिए पूर्व डिप्टी CM Tarkishore Prasad ji हैं, बात करेंगे। ये जो लगातार 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट को लेकर के जो बातें कही जा रही है, जो इंतजार कीजिए कुछ बड़ा होने वाला है, जो है उस दिन जो है जवाब दिया जाएगा, क्या मतलब सच में लग रहा है क्या बीजेपी बीजेपी जदयू?
नहीं देखिए, जब सरकार बदलती है तो स्वाभाविक तौर पर उसे विश्वास मत हासिल करना पड़ता है और उसी आलोक में बिहार विधानसभा में बारह फरवरी को फ्लोर टेस्ट होगा और स्वाभाविक है ये तो प्रक्रिया चलती है।
हम्म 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 हम्म
जिन जिनकी भी सरकार बनती है वो फ्लोर टेस्ट उनका होता है, वो बहुमत साबित करते हैं, फिर सरकार चलती है।
हम्म लेकिन ये जो कहा जा रहा है, जो बीजेपी जदयू में जो है आरजेडी की निगाहें हैं, बीजेपी जदयू में जो है,
नहीं देखिए, स्वाभाविक है कि देश के विकास के लिए, बिहार के विकास के लिए आज एनडीए एकजुट होकर सरकार हम सब बनाए हैं और यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत एक विकसित राष्ट्र की ओर बढ़ रहा है। और स्वाभाविक है, कल ही राज्यसभा में माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि भारत तभी विकसित होगा जब राज्य विकसित होगा। तो स्वाभाविक है कि बिहार कैसे बेहतर हो। 2005 के बाद बिहार को हम सबों ने एनडीए सरकार के नेतृत्व में बदलने का काम किया है और बिहार के लोग इसे महसूस भी किए हैं। और स्वाभाविक है कि राष्ट्रीय जनता दल की निगाहें होगी, वो सरकार से हटे हैं तो वो जो उनका एक स्वभाव स्वभाव रहा है अतिक्रम करने का, तो वो अतिक्रम नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता है।
हम्म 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 क्या ये अतिक्रमण में कामयाब हो पाएंगे?
एनडीए आज हम सब एकजुट हैं, एकजुट हैं तभी हमारी सरकार बनी है।
श्रवण कुमार जी का कहना था, तारकिशोर जी, जो कई ऐसे जो जानकारी मिल रही है जो बीजेपी और जदयू के विधायकों को फोन किया जा रहा है, तो इसको लेकर के ये बातें भी सामने आ रही है। हालांकि ये भी कहा जा रहा है आप, आप लोग तरफ से, जो आप लोग का जो है दो महीना पहले ही तय था जो बोध गया में प्रशिक्षण शिविर होना है, आरजेडी वाले कह रहे हैं, बीजेपी वाले भी डर से अपने विधायकों को एकजुट कर रहे हैं।
नहीं नहीं देखिए, भारतीय जनता पार्टी को डरना क्या है?
हम्म हम्म
हम सब जब मिलकर सरकार बनाए हैं तो फिर डरना क्या है?
हम्म
तो ऐसी कोई बात नहीं है। बोध गया में हमारा हमारी कार्यशाला है जहां माननीय जो बिहार विधानमंडल के सदस्य हैं उन्हें जो संसदीय हमारी जो परंपरा है, कुछ हमारी जो संसदीय प्रणाली है, हम कैसे काम करें, कैसे संसदीय परंपरा को हम बेहतर करें, इन सारी चीज़ों का प्रशिक्षण होगा। इसमें ये इस तरह के प्रशिक्षण तो भारतीय जनता पार्टी में चलते रहते हैं और इसके लिए अलग से एक प्रकल्प ही हमारा है प्रशिक्षण का।
तो उन लोगों को क्या मैसेज दीजिएगा जो इस तरह की बातें फैला रहे हैं, रूमर फैला रहे हैं?
अरे देखिए, ये खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे की बात है। राष्ट्रीय जनता दल आज हताशा में है। उसे बड़ी उम्मीद थी कि हमारी सरकार बन जाएगी तो उन पर जो आरोप लगते रहे हैं उन आरोपों को वो छिपा लेंगे, लेकिन सरकार से हटने के बाद उन्हें लगता है कि दुनिया उनके बारे में वो सारी चीज़ें जान गई है जो 2005 के पहले जिन चीज़ों को करके बिहार को उन्होंने गर्त में डालने का काम किया था। तो इसीलिए इस तरह की बातों से एनडीए एनडीए का या भारतीय जनता पार्टी या जनता दल यूनाइटेड या हमारे अन्य जो हम इस प्रकार के जो सहयोगी दल हैं, लोजपा है, भले उसके सदस्य नहीं हैं लेकिन गठबंधन के हमारे साथी हैं, तो इस तरह की बातों से हमारे गठबंधन को कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
एक सवाल है, सवाल हम पूछेंगे क्योंकि लगातार लोग आपसे मिलने के लिए अक्सर लोग आते रहते हैं। ऐसे में ये सवाल बनता है जो बड़ी शालीनता से आपने सभी पदों का निर्वहन किया है, क्या आने वाले समय में अगर पार्टी जो भी दायित्व देगी उस दायित्व का निर्वहन करेंगे?
नहीं देखिए, हम लोग तो स्वभावतः एक कार्यकर्ता के स्वरूप में ही काम करते हैं और भारतीय जनता पार्टी जिन दायित्वों का निर्वहन करने का निर्देश देती है उसका बेहतर हम सब उसका अनुपालन करते हैं और हमारा हर कार्यकर्ता किसी भी दायित्व के निर्वहन के लिए हमेशा तैयार रहता है। हम सब इसे बहुत अलग अलग नज़रिए से नहीं देखते हैं। हम सबों का एक कार्यकर्ता स्वभाव है और पार्टी के लिए काम करते हैं और जितने भी अपने कार्यकर्ता हैं, चाहे वो सरकार में शामिल हों नहीं हों, सभी अपने अपने दायित्वों में भारतीय जनता पार्टी का और संवर्धन कैसे हो, यशस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो हम सबों ने जो लक्ष्य विकसित भारत का तय किए हैं, उन उस संकल्प को हम कैसे सिद्धि तक पहुंचाएं, ये सारी चीज़ें हैं जो हम सब करते रहते हैं।
उम्मीद है जो जो पार्टी जो भी करती है वो सोच समझ कर और अच्छे के लिए ही करती है।
अरे निश्चित रूप से देखिए, भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़ी पार्टी है।
कार्यकर्ताओं का एक बड़ा समूह है हमारे हमारे दल में, तो कहीं न कहीं सभी कार्यकर्ताओं को अलग अलग दायित्वों में लगाना ये दल की चिंता रहती है और दल उस उससे आलोक में काम करती है और इसमें कहीं से कोई परेशानी की बात नहीं।
तो 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होना है। 12 फरवरी को लेकर के क्या कुछ कहा पूर्व डिप्टी CM Tarkishore Prasad ने, वो भी आपने सुना। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट में अपना राय जरूर रखिए। सहयोगी मनीष के साथ अंशु IVTV पटना।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।